Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 14 August 2021 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली जो हेडिंग हम ले रहे हैं, यानी दैनिक जागरण ने जो सबसे मेन हेडिंग बनाई है, वो है हिंसा से काबुल पर कब्जा किया तो नहीं मिलेगी मान्यता। अभी कतर की राजधानी दोहा में एक बैठक हुई जिसमें 11 देशों ने हिस्सा लिया और उन्होंने तालिबान को ये चेतावनी दी है कि अगर उन्होंने बिना समझौते के या शांति प्रक्रिया को अपनाए बिना अगर उन्होंने काबुल पर कब्जा किया तो ये 11 देश उसे यानी तालिबान को मान्यता नहीं देंगे, क्योंकि तालिबान जो है वो अब काबुल को पूरी तरीके से घेर चुका है और उस पर किसी भी वक्त कब्जा कर सकता है। अफगानिस्तान में तेजी से बदलते हालात के बीच वहां शांति स्थापित करने के उद्देश्य से कतर की राजधानी दोहा में बुलाई गई बैठक में शामिल दर्जन भर लोगों ने, दर्जन भर देशों ने तालिबान को चेतावनी दी है कि अगर उसने काबुल पर हिंसा के जरिए कब्जा किया तो उसे कोई भी मान्यता नहीं देगा। तीन दिन की बैठक के बाद गुरुवार आधी रात को एक संयुक्त बयान जारी किया गया जिसमें ये बातें कही गई हैं। लेकिन शुक्रवार को तालिबान ने जिस तरह से काबुल को घेर कर आसपास के शहरों में पुलिस थानों, विश्वविद्यालयों, रेडियो स्टेशन, बैंकों और सैन्य अड्डों पर आसानी से कब्जा कर लिया, उससे साफ है कि शांति वार्ता में शामिल देशों के संयुक्त बयान का अब कोई मतलब नहीं रह गया है। एक दिन पहले तक अनुमान था कि तालिबान एक महीने में काबुल पर कब्जा कर लेगा, लेकिन अब माना जा रहा है कि ऐसा कुछ ही दिनों में हो जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है, स्क्रैपेज नीति बदल देगी ऑटो सेक्टर की तस्वीर। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि स्क्रैपेज पॉलिसी क्या है। देखिए, इस नई पॉलिसी के मुताबिक जो 15 से 20 साल 15 से 20 साल पुरानी गाड़ियां हैं वो स्क्रैपेज कर दी जाएंगी, स्क्रैप कर दी जाएंगी, यानी कबाड़ कर दिया जाएगा उन्हें। कमर्शियल गाड़ी के लिए 15 साल के बाद ये घोषणा होगी, यानी कि स्क्रैपेज पॉलिसी उन पर 15 साल के बाद लागू होगी। और अगर निजी गाड़ी है तो और अगर निजी गाड़ी है तो 20 साल के बाद स्क्रैपेज पॉलिसी उस गाड़ी पर लागू होगी। अगर सीधे शब्दों में कहें तो आपकी 20 साल पुरानी निजी कार को रद्दी माल की तरह कबाड़ में बेच दिया जाएगा। अब ये प्रधानमंत्री मोदी ने जो नई व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी का ऐलान किया है, उन्होंने नई स्क्रैपेज पॉलिसी से आत्मनिर्भरता आप कह सकते हैं कि बढ़ाने की ओर कोशिश करी है और देश में दस हज़ार करोड़ रुपए का जो नया निवेश आने की उम्मीद है, अगले 25 साल में बहुत कुछ बदल जाएगा। उन्होंने कहा कि देश की अर्थव्यवस्था के लिए मोबिलिटी बड़ा फैक्टर है, आर्थिक विकास में ये काफ़ी मददगार भी होगा।
अब अगर क्या नई पॉलिसी के बाद आम लोगों को सस्ते में मिलेगी कार, अगर हम इस पर गौर करें तो सड़क परिवहन मंत्री जो नितिन गडकरी हैं, उन्होंने लोकसभा में स्क्रैपेज पॉलिसी लॉन्च करते वक्त बताया कि हमने एक एडवाइजरी जारी कर सभी ऑटो मेकर्स को स्क्रैपिंग सर्टिफिकेट दिखाने पर नए वाहन की खरीद पर पाँच फीसदी का डिस्काउंट देने की सलाह दी है। उन्होंने कहा कि वाहन स्क्रैपिंग पॉलिसी एक विन विन पॉलिसी है, जिससे न सिर्फ प्रदूषण में तेजी से कमी आ सकेगी बल्कि ऑटो सेक्टर को भी फायदा होगा। अब ये नया नियम लागू कब से होगा? देखिए, फिटनेस टेस्ट और स्क्रैपिंग सेंटर से जुड़े जो नियम हैं वो एक अक्टूबर 2021 से लागू होंगे। सरकारी और पीएसयू से जुड़े 15 साल पुराने वाहनों को स्क्रैप करके करने वाले नियम 1 अप्रैल 2022 से लागू होंगे। कमर्शियल व्हीकल्स के के लिए जरूरी फिटनेस टेस्टिंग से जुड़े नियम 1 अप्रैल 2023 से लागू होंगे। अन्य वाहनों के लिए जरूरी फिटनेस टेस्टिंग से जुड़े नियम 1 जून 2024 से चरणबद्ध तरीके से लागू किए जाएंगे। कमर्शियल वाहनों के लिए क्या नियम होंगे? देखिए, कमर्शियल वाहनों को ऑटोमेटिक फिटनेस टेस्ट के आधार पर स्क्रैप किया जाएगा, जबकि निजी वाहनों को दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कराने के आधार पर स्क्रैप किया जाएगा। ये नियम जर्मनी, ब्रिटेन, अमेरिका और जापान जैसे देशों के आधार पर तय किए गए हैं। अब पुरानी जो गाड़ी होगी उसकी कीमत किस आधार पर तय की जाएगी? तो जो संसद सत्र में के दौरान व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी पेश करते हुए नितिन गडकरी ने बताया कि स्क्रैप किए जाने वाले वाहन की वैल्यू नए वाहन की एक्स शोरूम कीमत के आधार पर होगी। स्क्रैप किए जाने वाले वाहन की वैल्यू एक्स शोरूम प्राइस की चार से छः फीसदी हो सकती है। अब इस पॉलिसी से जो कार मालिक होंगे उस उनको क्या फ़ायदा होगा? देखिए, ऑटो सेक्टर से जुड़े कई एक्सपर्ट्स ये बता रहे हैं कि पुराने वाहन को स्क्रैप करने पर वाहन मालिकों को एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इस सर्टिफिकेट को दिखाकर वह नया वाहन खरीदने पर पाँच फीसदी की छूट मिलेगी। यह छूट ऑटो कंपनियां देंगी। नया वाहन खरीदने वालों को रजिस्ट्रेशन फीस नहीं देना होगा। नया पर्सनल व्हीकल खरीदने पर रोड टैक्स में पच्चीस फीसदी की छूट मिलेगी। कमर्शियल व्हीकल खरीदने वालों को रोड टैक्स में पंद्रह परसेंट की छूट दी जाएगी। अगर मान लीजिए कोई गाड़ी है और वो फिटनेस टेस्ट में पास नहीं हो पाई तो फिर क्या होगा? तो उसके मुताबिक आप ऐसी गाड़ियां जो फिटनेस टेस्ट में फेल हो जाएंगी उनको एंड ऑफ लाइफ व्हीकल घोषित किया जाएगा। अगर आसान शब्दों में समझें तो ऐसी गाड़ी को सड़क पर नहीं चल चलाया जा सकेगा। पॉलिसी में पंद्रह साल पुराने कमर्शियल वाहनों को फिटनेस सर्टिफिकेट पाने में विफल रहने पर डी रजिस्टर करने का प्रस्ताव रखा गया है। इसके अलावा पंद्रह साल से पुराना ज़्यादा पुराने वाहनों को फिटनेस टेस्ट कराने के लिए भी ज़्यादा टैक्स देना होगा।
तो अब आपको स्क्रैपेज पॉलिसी जो है वो पूरी तरीके से समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट न्यूज़ पर बढ़ते हैं और वो है असम में मंदिरों के पाँच किलोमीटर के दायरे में पशु वध प्रतिबंधित। असम में अब मंदिरों के पाँच किलोमीटर के दायरे में पशु वध नहीं किया जा सकेगा। इस संबंध में असम विधानसभा ने पशु वध उपभोग एवं परिवहन नियमन करने के लिए लाया गया विधेयक पारित कर दिया है। विपक्षी दलों ने बिल को प्रवर समिति के पास भेजने की मांग की है, जिसमें सरकार, जिसे सरकार ने ठुकरा दिया है। विरोध में विपक्ष ने सदन से बहिर्गमन किया है। विधानसभा अध्यक्ष विश्वजीत दैमरे ने शुक्रवार को जैसे ही असम पशु संरक्षण विधेयक 2020 पारित करने की घोषणा की, सत्ताधारी भाजपा सदस्यों ने भारत माता की जय और जय श्री राम के नारे लगाने शुरू कर दिए। शर्मा ने कहा कि सांप्रदायिक सौहार्द बनाए रखने के लिए केवल हिंदू ही जवाबदेह नहीं है, मुस्लिम भी उतने ही उत्तरदायी हैं। विपक्ष की आपत्ति का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि कई कई किलोमीटर ऐसे क्षेत्र हैं जहां कोई मंदिर नहीं है। राज्य में सत्तर से अस्सी हजार ऐसी बस्तियां हैं जहां एक भी हिंदू नहीं है। नेक्स्ट न्यूज़ है सीएम जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल, वो तेईस तारीख को, तेईस अगस्त को कर सकते हैं दिल्ली के पहले स्मॉग टावर का उद्घाटन। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तेईस अगस्त को कनॉट प्लेस में राष्ट्रीय राजधानी के पहले स्मॉग टावर का उद्घाटन कर सकते हैं। इसका निर्माण लगभग पूरा हो चुका है। इसका उद्घाटन पहले पंद्रह अगस्त को होना था, लेकिन अब तेईस अगस्त को होगा। बीस मीटर से अधिक ऊंचा यह ढांचा लगभग एक किलोमीटर के दायरे में हवा की गुणवत्ता में सुधार करेगा। पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने बताया कि स्मॉग टावर के निर्माण में देरी की वजह कोरोना संकट बना है। पिछले साल अक्टूबर में इस पायलट प्रोजेक्ट को मंजूरी दी गई थी। यह स्मॉग टावर प्रति सेकंड एक हजार क्यूबिक मीटर हवा को शुद्ध करने में सक्षम होगा। यह टावर चालू होने के बाद उसकी प्रभावशीलता का पता लगाने के लिए दो साल तक अध्ययन किया जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है कि अब ड्राइविंग लाइसेंस के लिए रात में भी होंगे टेस्ट। ड्राइविंग लाइसेंस टेस्ट के लिए बढ़ रही वेटिंग लिस्ट को देखते हुए सरकार ने रात में भी टेस्ट कराने का फैसला लिया है। अब सभी ऑटोमेटेड ट्रैक पर रात में भी टेस्ट लिया जाएगा। इसके लिए सभी जोनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी यानी क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय में के ट्रैक पर रोशनी की उच्च क्षमता वाली लाइटें लगाई जाएंगी। इन ट्रैक पर इतनी बेहतर रोशनी होगी कि दिन की तरह दिखाई देंगे। लाइटें लगाने के बाद यह व्यवस्था जल्द शुरू की जाएगी। अभी लोगों को ड्राइविंग टेस्ट के लिए लंबी वेटिंग मिल रही है। आने वाले समय में दिल्ली में लाइसेंस बनवाने के लिए रात में भी ऑटोमेटेड ट्रैक पर टेस्ट के लिए तैयारी चल रही है। इसे लेकर परिवहन मंत्री विभाग परिवहन मंत्री विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों से चर्चा कर चुके हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से और इसमें पहली न्यूज़ है कि अगले साल से सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंध। 1 जुलाई 2022 के बाद से देश में सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लग जाएगा। इसी के साथ सरकार ने प्लास्टिक बैग की मोटाई को लेकर नए नियम को चरणबद्ध तरीके से लागू करने की योजना बनाई है। यह 30 सितंबर के बाद लागू होगी। पहले चरण में प्लास्टिक की मोटाई को 50 माइक्रोन से बढ़ाकर 25 माइक्रोन करने का प्रस्ताव है, जबकि अगले चरण में इसे 75 माइक्रोन से बढ़ाकर 100 माइक्रोन करने का है। वन एवं पर्यावरण मंत्रालय ने गुरुवार को प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंध नियमों के में बदलाव करते हुए नया नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके तहत सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल को 1 जुलाई 2022 से प्रतिबंधित कर दिया गया है। पॉलीसाइनिंग व एक्सपेंडेड पॉलीस्टाइनिंग सहित सिंगल यूज वाले प्लास्टिक के उत्पाद, आयात, भंडार, वितरण, बिक्री व उपयोग पर प्रतिबंध होगा। सरकार ने पहली बार सिंगल यूज प्लास्टिक को भी परिभाषित किया है। वह वस्तु इन श्रेणी में आएंगी जिसे डिस्पोजल या रिसाइकिल के पहले एक कदम के लिए एक बार ही प्रयोग में लाया जाना है। मंत्रालय ने यह कदम प्रधानमंत्री मोदी के उस ऐलान के बाद उठाया जिसमें उन्होंने 2022 तक देश को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति दिलाने की बात कही थी। नेक्स्ट न्यूज है कि चीन के निंगबो पोर्ट के बंद होने से बढ़ सकती है निर्यात की लागत। कोरोना संक्रमण के नए मामले मिलने के बाद चीन में स्थित दुनिया के तीसरे बड़े निंगबो पोर्ट को बंद कर दिया गया है। इससे भारतीय निर्यात की लागत बढ़ने की आशंका है। विश्व भर के लगभग 25% कंटेनर के इस पोर्ट पर जमा होने से कंटेनर की लागत भी बढ़ जाएगी। इस पोर्ट से भारत आने वाले कई प्रकार के कच्चे माल की सप्लाई भी प्रभावित हो सकती है। पोर्ट से आने वाले माल को दूसरे रूट से भेजने पर आप कह सकते हैं लागत बढ़ेगी। भारत में इस पोर्ट से टेक्सटाइल उत्पादों से जुड़े कच्चे माल के साथ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम से संबंधित माल आता है। बता दें कि इससे पहले सिंजिंग ने सिंजिंग से आर्थिक गतिविधियां बंद करने से कई प्रकार के कच्चे माल की सप्लाई प्रभावित हो गई थी। नेक्स्ट पेज पर आते हैं जो है एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में यूएनएससी वाला आर्टिकल फिर से हम एक बार डिस्कस करने जा रहे हैं। हालांकि यूएनएससी और हिंद प्रशांत क्षेत्र के बारे में हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, तो इसमें डिटेल से नहीं जाएंगे, लेकिन इस आर्टिकल को देखेंगे क्योंकि जो आर्टिकल लिखा है वो विदेश मंत्रालय में सचिव रह चुके हैं विवेक काटजू, उनके द्वारा लिखा गया है।
बीते 9 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी बैठक की अध्यक्षता की। उन्होंने सामुद्रिक सुरक्षा को बढ़ाना, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए एक केस विषय पर अपना अध्यक्षीय संबोधन दिया। वर्चुअल माध्यम से हुई बैठक में वैश्विक महत्व के इस विषय पर दुनिया के अन्य नेताओं ने भी भाग लिया। इसमें रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, वियतनाम के प्रधानमंत्री फॉम मिन चिन, केन्या के राष्ट्रपति उहुरू केन्याता और अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन शामिल रहे। सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता का दायित्व अगस्त में भारत के पास रहेगा। परिषद के एजेंडे को निर्धारित करते करने में अध्यक्ष की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जिसमें अन्य सदस्यों, विशेषकर पाँच स्थायी सदस्यों को साधना पड़ता है। अधिकांश भारतीयों के लिए सुरक्षा चुनौतियों पर ध्यान केंद्रित करना एक साझा चिंतन है। मोदी को इसका श्रेय जाता है कि वह भारत की अर्थव्यवस्था और सुरक्षा में समुद्रिक मोर्चे की महत्ता पर ध्यान दे रहे हैं। उन्होंने न केवल सामुद्रिक सुरक्षा के वैश्विक पहलुओं पर ध्यान केंद्रित किया है, बल्कि भारतीयों को भी देश के राष्ट्रीय जीवन में महासागरों की महत्ता समझाने, अपने संबोधन में वैश्विक समुद्रिक सुरक्षा को सुरक्षा को आप कह सकते हैं अक्षुण्ण बनाए रखने में मोदी ने पाँच महत्वपूर्ण बिंदु गिनाए हैं। उन्होंने समुद्री व्यापार की सुरक्षा को प्राथमिकता में रखा। उन्होंने आह्वान किया कि वैधानिक व्यापार की राह में कोई बाधा नहीं आनी चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो अंतिम बिंदु भी चीन पर निशाना साधने वाला रहा। उन्होंने कहा कि बंदरगाह जैसे समुद्री कनेक्टिविटी से जुड़े बुनियादी ढांचे के विकास में देश को इस पर भी ध्यान देना चाहिए कि जहाँ उन्हें विकसित किया जा सकता है, वहाँ संबंधित देश ऐसे ढांचे को समायोजित कर सकते हैं या नहीं। यह बात चीन के संदर्भ में सटीक बैठती है, जो विभिन्न आप कह सकते हैं कि देश के बंदरगाह और उनसे जुड़ी अवसंरचना विकसित कर रहा है। इसके कारण श्रीलंका जैसे कई देश उससे यानी कि उसके कर्ज जाल में फंस गए हैं। दरअसल दरअसल में ये परियोजनाएँ आर्थिक रूप से उतनी फलदायी नहीं होती हैं और इन देशों के लिए चीन से लिए कर्ज को चुकाना मुश्किल हो जाता है। नतीजतन वे अपनी परिसंपत्तियाँ चीन के हाथों गंवा बैठते हैं। स्वाभाविक है कि इससे मुश्किलें पैदा होंगी। राष्ट्रपति पुतिन ने एक महत्वपूर्ण वैश्विक मुद्दे पर अध्यक्षता को लेकर मोदी को धन्यवाद दिया है। समुद्री सुरक्षा के वास्तविक अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और समुद्री यानी कि सभी देशों द्वारा ज़िम्मेदारी का परिचय देते हुए अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का सम्मान सुनिश्चित करने संबंधी मोदी का आह्वान बेहद महत्वपूर्ण है और समझना, इसे समझना भी चाहिए। बहरहाल दूसरे कई अंतर्राष्ट्रीय मसलों की तरह इस पहल के भी चीन और अमेरिका के बीच बढ़ती प्रतिद्वंदिता की ही भेंट चढ़ने के आसार हैं। फिर है भ्रष्टाचार पर तकनीक की लगाम।
देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने उन्नीस में भ्रष्टाचार की व्यापकता स्वीकारते हुए कहा था कि गरीबों के लिए भेजे जाने वाले एक रुपए में से पंद्रह पैसे ही जरूरतमंदों को मिलते हैं। आज हालात कुछ और हैं। अगर देखिए सरकार कोई सब्सिडी देती है या कोई किसी योजना का लाभ गरीबों को मिलना होता है, उनके लाभार्थियों को मिलना होता है, तो सरकार जो भी फंड है, जो भी पैसा है, सीधे उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करती है। डीबीटी के तहत direct benefit transfer, sorry direct bank transfer. सूचना प्रौद्योगिकी आधारित डिजिटल इंडिया अभियान पारदर्शी, भेदभाव रहित और भ्रष्टाचार पर चोट करने वाला है। इसके सम, इससे समय, श्रम और धन की बचत हो रही है। इससे सरकारी तंत्र तक हर आदमी की पहुंच बनी है। डिजिटल इंडिया ने वन नेशन वन एमएसपी की भावना को स्वीकार किया है। ई नाम के जरिए देश के किसान अब तक एक लाख पैंतीस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा का लेन देन कर चुके हैं। किसानों से होने वाली सरकार खरीद का भुगतान सीधे उनके बैंक खाते में किए जा किया जाता है। इस तरह छात्रवृत्ति, गैस सब्सिडी, राशन कार्डों को आधार से जोड़ने से भ्रष्टाचार पर अंकुश लगा है। यदि सूचना प्रौद्योगिकी आधारित प्रत्यक्ष नकदी हस्तांतरण व्यवस्था न होती तो केंद्र सरकार से आम लोगों को दिए गए इन लाखों करोड़ रुपए से अधिकांश धन बिचौलिए हड़प लेते। 2020 के आंकड़ों के अनुसार देश में 75 करोड़ लोग इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, जिसके 2025 तक 90 करोड़ पहुंच जाने का अनुमान है। भले ही देश की इतनी बड़ी आबादी इंटरनेट इस्तेमाल करती हो, लेकिन इन इसकी कई सीमाएं हैं जिसमें इसका समुचित लाभ देश को नहीं मिल पा रहा है। भारत में 90 प्रतिशत इंटरनेट मोबाइल पर चलता है। इससे अट्ठासी प्रतिशत लोग फोर जी नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं। इससे इंटरनेट की स्पीड कम हो जाती है। दूसरे देश के 40 करोड़ लोगों तक अभी इंटरनेट को पहुंच नहीं बनाया गया है। फिलहाल ई नाम प्लेटफॉर्म पर 1000 कृषि उपज मंडियां, एक दशमलव सात तीन करोड़ किसान, व्यापारी और कृषि उत्पादक संगठन जुड़े हैं। जल्द ही 1000 और कृषि उपज मंडियां ई नाम से जुड़ जाएंगी। समग्रतः मोदी सरकार सूचना प्रौद्योगिकी को भ्रष्टाचार रोकने और गरीबी निवारण का कारगर हथियार बना रही है। नेक्स्ट आर्टिकल है बेतुका आरोप। ये राहुल गांधी का ट्विटर पर आरोप है और ट्विटर का ये जो मतभेद चल रहे हैं वो आर्टिकल हम डिस्कस नहीं करेंगे। नेक्स्ट पेज पर आते हैं जो है इंटरनेशनल पेज। इंटरनेशनल पेज में पहली न्यूज़ कंधार और लश्कर को लेकर, लश्करगाह को लेकर है, जो हम पहले ही पहली ही न्यूज़ में डिस्कस कर चुके हैं।
इसमें एक न्यूज़ है हमारे लिए कि पाक एयरफोर्स के लिए बोझ बने चीनी जे एफ सत्रह लड़ाकू विमान। चीन ने अपने जे एफ सेवेंटीन थंडर लड़ाकू विमानों की खूबी को बढ़ा चढ़ाकर बताकर अपने सदाबहार मित्र पाकिस्तान को दे दिए। अब चीन निर्मित यही विमान पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए बोझ बन गए हैं। इंजन में गड़बड़ी, उच्च रखरखाव और विमानों के प्रदर्शन में गिरावट कारण बताए जा रहे हैं। दैनिक सन अखबार की खबर के अनुसार वर्ष 1999 में चीन और पाकिस्तान ने जे एफ सेवनटीन के संयुक्त उत्पादन के लिए समझौता किया था। उस समय यह बताया गया था कि यह लड़ाकू विमान Sukhoi thirty, M K I, MiG twenty nine और मिराज 2000 जैसे लड़ाकू विमानों की तुलना में बेहतर हैं। बाद में पाकिस्तानी वायुसेना ने इन विमानों को दावों के आसपास भी नहीं पाया। इन विमानों में R D ninety three aero engine लगे हैं जो काला धुआं छोड़ते हैं। इससे किसी युद्ध के दौरान ये लड़ाकू विमान आसानी से निशाने पर आ सकते हैं। इस तरह की खामियां मिलने पर पाकिस्तान ने चीन से कई बार शिकायत की। चीन ने इंजन भी बदले, लेकिन समस्या खत्म नहीं हुई। इसी वजह, इसकी वजह यह बताई जा रही है कि ये R D ninety three engine रूसी हैं। प्रतिबंधों के चलते रूस से इसके पार्ट्स और दूसरी मदद नहीं मिल पा रही है। रिपोर्ट के मुताबिक चीन जे एफ सेवनटीन के लिए एक नया इंजन विकसित कर रहा है, लेकिन इसमें लंबा वक्त लग सकता है। तो ये आज का 14 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।